नमस्कार, मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा। आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट। आज यानी कि 6 January है और इस खास दिन पर दो महान हस्तियों के जन्मदिन हैं। एक वो जिनके बल्ले से रनों की बौछार हुई है और दूसरे वह जिन्होंने अपने बोलों से दुनिया में पहचान बनाई है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कपिल देव और AR रहमान की। आज इन दोनों महान हस्तियों के जन्मदिन है जिन्होंने भारत को नई पहचान दिलाई है। पहले आपको बताते हैं कपिल देव के बारे में। कपिल देव क्रिकेट की दुनिया का एक ऐसा नाम है जिनको क्रिकेट में उच्च और सम्मानीय दर्जा प्राप्त है। इस महान खिलाड़ी ने भारत में पहली बार क्रिकेट वर्ल्ड कप लाने का काम किया था, जिसको उस समय किसी ने भी सपने में भी नहीं सोचा था। उन्होंने साल 1999 से साल 2000 के बीच 10 महीने तक भारत की कोच की भूमिका भी निभाई थी। हरियाणा तूफान के नाम से जाने वाले इस क्रिकेटर को क्रिकेट पिच पर कभी भी रन आउट होते हुए नहीं देखा गया था। चलिए अब आपको बताते हैं, अ, कपिल देव के क्रिकेट करियर में उनको किस किस अवार्ड से नवाजा गया है। सबसे पहला अवार्ड उनको पद्मश्री मिला था, उसके बाद Wisden cricket of the year मिला है, फिर उनको मिलता है अर्जुना अवार्ड, उसके बाद पद्म भूषण अवार्ड मिला है, Wisden Indian cricketer of the century award से भी उनको नवाजा गया है। और वहीं बात करें संगीत की तो एक ऐसे गायक हैं जो हिंदुस्तानी नहीं बल्कि पूरे विश्व में फेमस हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं AR रहमान की। हिंदी फिल्मों में एक प्रसिद्ध संगीतकार हैं। सुरों के बादशाह रहमान ने हिंदी के अलावा अन्य कई भाषाओं की फिल्मों में भी संगीत दिया है। रहमान गोल्डन ग्लोब अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय हैं। AR रहमान ऐसे पहले भारतीय हैं जिन्हें ब्रिटिश भारतीय फिल्म स्लम डॉग मिलीनियर में उनके संगीत के लिए 3 ऑस्कर हासिल हुए थे। इसी फिल्म के गीत जय हो के लिए सर्वश्रेष्ठ साउंड ट्रैक और सर्वश्रेष्ठ फिल्म गीत की श्रेणी में उनको 2 ग्रैमी पुरस्कार भी मिले हैं। न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया की तरफ से इन दोनों महान हस्तियों को जन्मदिन की बहुत-बहुत शुभकामनाएं। फिलहाल Special Day में सिर्फ इतना ही। बने रहिए न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया के साथ। नमस्कार।